Hello guys, welcome back to my new video. तो दोस्तों आज के video में हम लोग देखने वाले हैं कि हम Apne Mobile mein gaane वाली ringtone किस तरह सेट कर सकते हैं। दोस्तों जो कंपनी डिफ़ॉल्ट रिंगटोन्स होती है उसके अलावा हम Apne Mobile mein gaane वाली रिंगटोन्स किस तरह लगा सकते हैं। दोस्तों तो इसके लिए सब में पहले हमें कोई भी अपनी पसंद की गाने वाली ringtone को डाउनलोड कर लेना है। तो उसे किस तरह डाउनलोड करना है मैं आपको बता देता हूँ। सिंपली आपको चले जाना है Apne Mobile के क्रोम में। आप जैसे ही क्रोम में आ जाएगी दोस्तों तो यहाँ पे आपको सिंपली सर्च कर लेना है ringtone सॉन्ग डाउनलोड। आप देख सकते हो मैंने सर्च किया हुआ है। तो यहाँ पे जो पहले ही ऑप्शन आपको दिखेगा उसके अंदर आपको चले जाना है। जैसे आप यहाँ पे चले जाओगे तो दोस्तों यहाँ पे मिलियंस ऑफ रिंगटोन्स आपको देखने को मिल जाएगी। आप देख सकते हो जैसे मैंने स्क्रॉल डाउन किया यहाँ पे आपको दुनिया भर की रिंगटोन्स देखने को मिल जाएंगी। आप जिसे चाहिए उसे डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको सर्च करना है किसी ringtone को, आपको उसका नाम पता है तो आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हो। या फिर जैसे ही आप सर्च पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो कैटेगरीज आ जाएगी कि आपको जो ringtone चाहिए वो किस इसमें चाहिए, मलयालम में चाहिए, बॉलीवुड हॉलीवुड में चाहिए, एसएमएस ringtone चाहिए, म्यूजिक चाहिए, फनी चाहिए, साउंड इफेक्ट में चाहिए। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो मेरे सामने ही है। तो यहाँ पे मैं साउंड इफेक्ट में कोई एक ringtone जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे मैं इसे सेलेक्ट कर लूंगा तो यहाँ पे जो एरो दिख रहा है हमें सिंपली एंटर कर देना है उस पर। जैसे हम एंटर करेंगे दोस्तों तो आप नीचे देख सकते हो साउंड इफेक्ट में जितने भी रिंगटोन्स हैं मेरे मोबाइल में दिख रहे हैं। तो इसके अंदर से कोई एक ringtone है मैं जो डाउनलोड कर लेता हूँ। ये एक ringtone को मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। इसे हम प्ले करके भी देख सकते हैं। हम इसे पहले प्ले करके देख सकते हैं। आप देख सकते हो ये प्ले हो रही है। इसे जैसे मैं प्ले करके देखता हूँ, चेक कर लेता हूँ, मुझे पसंद आती है तो मुझे इसे डाउनलोड करना है। तो स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे जाना है। तो नीचे एक डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा है, हमें सिंपली उस पर क्लिक करना है और ये जो ringtone है अभी मेरे मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगी। आप देख सकते हो ringtone मेरे मोबाइल में डाउनलोड हो चुकी है। यहाँ पे आप देख सकते हो डाउनलोड हो चुकी है मेरे मोबाइल में। तो सिंपली अभी हमने अपनी जो है ringtone डाउनलोड कर दी है। अभी इसे सेट किसे करना है अपने मोबाइल की ringtone पे, कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। हमें चले जाना है बैक और चले जाना है सेटिंग्स में मोबाइल की। दोस्तों इससे पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, ठीक है दोस्तों, और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैं अपनी मोबाइल की सेटिंग्स में आ चुका हूँ। तो मेरा सैमसंग का मोबाइल है। अगर आपका किसी का भी और कंपनी का मोबाइल है तो आपको वहाँ पे सर्च कर लेना है साउंड एंड वाइब्रेशन। यहाँ पे आप देख रहे हो साउंड एंड वाइब्रेशन आपके मोबाइल में भी होगा, ऊपर नीचे कहीं ना कहीं तो होगा। मेरे यहाँ पे सेकंड नंबर पर ऑप्शन है, आपको सर्च कर लेना है, सिंपली उसमें चले जाना है। तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक नीचे जो है नोटिफिकेशन साउंड है और ऊपर जो है ringtone है। तो सिंपली मुझे ringtone में चले जाना है और ringtone में जैसे चले जाता हूँ तो यहाँ पे मेरे मोबाइल में दो सिम है। तो पूछ रहा है आपको कौन से सिम की ringtone रखनी है। तो मुझे इस सिम टू में बेसिक बिल आप देख सकते हो, ऊपर सिम वन तो मैंने सेलेक्ट की हुई है, एक डाउनलोड की थी मैंने वो रख ली है। यहाँ पे अभी जो है सिम टू में आप जैसे ही जाओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरी जो है कॉमन रिंगटोन्स है जो कंपनी से इंस्टॉल होकर आती है वही सब रिंगटोन्स यहाँ पे मुझे दिख रही है। यहाँ पे आप देख सकते हो जिस तरह मैंने एक ringtone ऐड की है मेरे सिम वन पे रखने के लिए। उसी तरह आप सिम टू भी, भी रख सकते हो। तो आपको ऐड करनी है आपने जो अभी ringtone डाउनलोड की है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जो ऊपर आपको राइट हैंड साइड की तरफ प्लस का निशान दिख रहा है उस पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप फोल्डर में आ जाओगे, जितने भी म्यूजिक आपके मोबाइल में डाउनलोड है वो सभी आपको यहाँ पे दिखाई देने लगेंगे। तो आपको इसके अंदर से वो सर्च कर लेना है। तो आपको उसका नाम पता होना चाहिए, या तो फिर स्क्रॉल डाउन करके आप सर्च कर सकते हो, या तो फिर यहाँ पे जो सर्च का ऑप्शन दिख रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है और उस म्यूजिक का नाम जो है, जो फाइल का नाम है उसको यहाँ पे टाइप कर देना है। तो हमने अभी जो की थी वो टोक्यो ड्रिफ्ट वगैरह की थी कुछ, तो यहाँ पे मैं जैसे ही डालता हूँ तो आप देख सकते हो टोक्यो ड्रिफ्ट की मैंने तीन चार जो है ringtone डाउनलोड की थी थोड़ी देर पहले, तो सभी यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो मुझे एक सेलेक्ट कर लेनी है और उसे प्ले करके देखना है। आप देख सकते हो आप देख सकते हैं ये प्ले हो रही थी अभी, तो इसे मैंने अभी प्ले करके देख लिया। अभी मुझे ये पसंद है तो इसे मुझे अपनी ringtone में ऐड करना है। तो यहाँ पे जो डन का ऑप्शन दिख रहा है ऊपर, सिंपली हम उस पर क्लिक करना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ringtone जो है आ चुकी है। सिंपली मुझे इस पर क्लिक करना है और बैक चले जाना है। जैसे मैं बैक चले जाऊँगा दोस्तों तो आप देख सकते हो मेरे सिम टू पे भी ये टोक्यो ड्रिफ्ट की ringtone set हो चुकी है दोस्तों। तो इस तरह जो है आप कोई भी गाने वाली ringtone आपके मोबाइल पर सेट कर सकते हो, कंपनी की जो डिफॉल्ट रिंगटोन्स आती है उसके अलावा भी। तो होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।